Hello traders and welcome to the studio members. Bharat Forge को आज के दिन हमने ट्रेड किया था, एक बेहतरीन ट्रेड था और पूरा का पूरा ट्रेड हमने सिर्फ वॉल्यूम एंड प्राइस के एनालिसिस पर डिक्रीजिंग लोस के साथ लिया था। लोअर टाइम फ्रेम पर देखो कुछ प्राइस एक्शंस बने थे जहां पर मार्केट ने कल के सपोर्ट से अपसाइड का मोमेंटम दिखाया था। कल का सपोर्ट हमारा आज का स्टॉप लॉस बना। और जूम आउट करोगे चार्ट को आप देखोगे ये जो हाईलाइट एरिया हम कर रहे हैं यहाँ पर प्राइस ने वॉल्यूम के साथ में अपने कुछ फुटप्रिंट्स छोड़े थे जो कि बहुत अच्छा साइन देते हैं कि प्राइस में अगर कुछ मोमेंटम हो सकता है या फिर एक्शंस हो सकते हैं तो ये एरिया एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा आज के सेशन में। स्टॉप लॉस लगाने का जो पॉइंट है वो अगर हम इस तरह से निकालते हैं ना तो बहुत सेफ स्टॉप लॉस होगा। डेली टाइम फ्रेम पर बहुत ज़्यादा देखना ही मत, सिंपल सा डिक्रीजिंग लोज है, अगले दिन ट्रेंड आइडेंटिफाई होता है कि हमें बाइंग करनी है। इसके साथ ही साथ सिर्फ यही नहीं कि हमने डिक्रीजिंग लोज देख ले तो बाई ही कर लेंगे, इसके साथ साथ में और कौन से एलिमेंट यूज़ होते हैं आज इसके ऊपर एक अच्छा डिस्कशन करेंगे एंड वॉल्यूम से रिलेटेड जितनी चीज़ें होंगी उसको हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे, जिसको कि हमने आज में देखा। प्राइस देखा ना, पूरा एक रिवर्सल दिखा दिया, कल के हाई के पास तक मार्केट जाएगी लेकिन मालूम नहीं होता कितनी दूर मार्केट जाएगी। जो टारगेट्स हैं वो हमने थोड़ा सा पहले ही बुक किए थे। आप यहाँ पर देखो कि डेली टाइम फ्रेम पर प्राइस का एक सपोर्ट बन रहा है, सिर्फ ये नहीं कि डिक्रीजिंग लोज हो गया तो हमने तुरंत उसके अंदर बाइंग कर दी। यहाँ पर हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। जितना प्रॉफिट हमने आज के ट्रेड में निकाला है हमारा प्रॉफिट और बढ़ सकता था। थर्टीन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट है, विच इज़ इन अब थ्री थाउजेंड के रिस्क के साथ थर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट है। अब हमें नहीं मालूम है मार्केट इतना अपसाइड का मोमेंटम दिखाएगी, वरना तो बैठे ही रहते। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, थर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट है। आप देखोगे ना अभी जो हम ऑर्डर बुक यहाँ पर ओपन करेंगे, ऑर्डर बुक में यहाँ पर चलिए ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं अपने। ऑर्डर बुक में जो हमने क्वांटिटीज़ लगाई हैं, क्वांटिटीज़ फाइव हंड्रेड सेवनटीन है। कुछ कमेंट्स आए थे कि फाइव सेवनटीन, अट्ठारह सौ अट्ठारह, ये ऐसी क्वांटिटीज़ क्यों? तो सिंपल ये देखिए स्क्रीनशॉट हो रहा है। सिंपल सी चीज़ है कि थ्री थाउजेंड का रिस्क हमारे एंट्री के बाद स्टॉप लॉस के बीच की जो दूरी है, तो जितनी क्वांटिटीज आएंगी हम उतनी लगाते हैं। यहाँ पर आप टाइम देख सकते हो, मॉर्निंग में दस बजकर उन्नीस मिनट पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। पाँच सौ सत्रह क्वान्टिटीज़ हैं और ऑर्डर बुक में कुछ आपको मिसमैच दिख रहा होगा। बारह सौ चौबीस रुपये, बारह सौ चौबीस साठ पर हमने अपना ऑर्डर लगाया था, जबकि मिला हमको ये बारह सौ पच्चीस पर, जो एवरेजिंग हुई है प्राइस। मेरा मानना है ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में किसी तरह की कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में ही क्यों, उसके पहले भी कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। अगर हम लोग वॉल्यूम्स या फिर प्राइस के अकॉर्डिंग रीडिंग भी कर रहे हैं ना, तो एक प्रॉपर रीडिंग वो होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बस जल्दबाजी में कुछ भी करके निकल गए। जो आजकल के ट्रेंड है ऑप्शंस में जो लोग कर रहे हैं, एक कैंडल दो कैंडल का प्रॉफिट लेके बाहर निकलते हैं और फिर वही आप जब लॉस करते हैं तो लंबा लंबा लॉस को होल्ड करते हैं, ये सारी चीज़ें नहीं। अब जैसे आज भारत ने किया, तो कल जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था टीसीएस का अपना ट्रेड था, तो टीसीएस के ट्रेड में भी काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमें कैच करने को मिला था। टीसीएस में और भारत फॉग के ट्रेड में एक सिमिलैरिटी है कि कल आप देखोगे कि टीसीएस का देखो लोअर टाइम फ्रेम का ये आपको चार्ट दिख रहा होगा, आप इसको ओपन करके देख लेना। कल के चार्ट का, कल का जो अपना प्रॉफिट है करीब नाइन थाउजेंड के अराउंड का चल रहा था और नाइन थाउजेंड से कम का ही प्रॉफिट हमारा कल बुक हो पाया था, टू ट्वेंटी नाइन क्वान्टिटीज़ थी। तो टीसीएस के ट्रेड में भी प्राइस हमारी एक रेंज में रुका रहा है। एक कैंडल थी ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर की कैंडल, और बाद की कैंडल्स उस ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर की कैंडल के अंदर ही ट्रेड कर रहे हैं। जैसे ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ हुआ वो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट कर दिया। मोरल ऑफ द स्टोरी, अगर हम अपने ट्रेड्स में वॉल्यूम और प्राइस एक्शन को मर्ज करते हैं ना, तो बहुत सारी चीज़ें हमारे फेवर में काम करती हैं और वो फिर चीज़ हमको समझ में आएंगी। यूँ ही नहीं कि बस हम अपना लक आजमा रहे हैं। सो थैंक्स, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जो भी आज के ट्रेड से रिलेटेड यूज़ हमने वॉल्यूम प्राइस का किया, हम उसको काफ़ी अच्छे से डिस्कस करेंगे और इन मटेरियल्स को आप किसी भी ट्रेड में एग्जीक्यूट कर सकते हो, किसी भी ट्रेड में इसका यूज़ कर सकते हो, रिजल्ट्स बहुत प्यारे आपको मिलेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। ड्राइंग्स के थ्रू कुछ चीज़ें समझिए, जैसे एक ये हमारा एरिया है, अब ये वाला जो एरिया है ये निकलेगा किस तरह से हेल्प मिलती है हमें इसे निकालने में। आप देखोगे कुछ तो टेक्निक्स होती हैं जिसको कि हम लोग वॉल्यूम्स के थ्रू देखते हैं। कहीं पर भी अगर हमें सिग्निफिकेंट वॉल्यूम्स दिख रही हैं तो उन वॉल्यूम्स के माध्यम से फिर हम लोग प्राइजेस को, प्राइस के लेवल्स को ड्रॉ करते हैं, वहाँ पर अपना एक एरिया निकालते हैं जहाँ से कि हमें पर्टिकुलर ट्रेड्स करने होते हैं या उसके अंदर के एक्शंस में आइडेंटिफाई करने होते हैं। तो हमें एक वो प्लेस चाहिए। अच्छा, कमी यहीं पर होती है कि कोई भी ट्रेड जब हम करने जाते हैं तो उसका एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ एक्शन हम नहीं निकालते। Point of action in the sense कि जिस जगह से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है ये हमने नहीं निकाला, बस हमें दिखा और हमने ट्रेड कर दिया, जहां से भी मर्जी हुई हमने ट्रेड कर दिया। कहने का मतलब आप अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हो, इवन आप कोई भी ट्रेड कर रहे हो, कर रहे हो, आप डेरिवेटिव्स कर रहे हो, आप एमसीएक्स कर रहे हो, आप क्रिप्टो कर रहे हो, आप फॉरेक्स कर रहे हो, आप स्टॉक्स इवन स्टॉक्स ही कर रहे हो, तो एक पॉइंट ऑफ एक्शन का होना बहुत ज़रूरी है। वो एरिया जहाँ से हमें आगे के मूव्स तलाशने हैं, क्योंकि एक पॉइंट ऐसा होता है जहाँ से मूव होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और बड़े मूव होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो सबसे पहले तो हमें वो एरिया निकालना है। ओके, ये काम हम हर बार करेंगे। जैसे कि डिक्रीजिंग लोज में हमने आपको क्या बताया था कि दो वॉल्यूम्स ऐसे गिरते हुए क्रम में होती हैं, इस तरह से। और अगर प्राइस ने ग्रीन कैंडल्स बनाई है तो हम नेक्स्ट डे फिर शॉर्ट सेलिंग देखते हैं, प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरे, हम शॉर्ट सेलिंग देखेंगे। अब जैसे आज के केस में क्या हुआ, हमने इसके अंदर की थी बाइंग। क्यों बाइंग की थी? क्योंकि प्राइस पहली चीज़, सबसे पहली चीज़ कि प्राइस हमारा एक सपोर्टिव जोन में है, एक सपोर्ट पर है। इसके बाद में हमें यहाँ पर हमारे डिक्रीजिंग लोस का पैटर्न दिखाई पड़ा। ओके, अब प्राइस क्या कर रहा है ना, इस एक एरिया पर जब जब आ रहा है इसका मूव थोड़ा सा अप में हो रहा है, इस तरह से प्राइस हमारा मूव कर रहा है। यहाँ पर आने के बाद में डेली टाइम फ्रेम पर कहीं कहीं पर विक बन रही है, तो ये एरिया तो हमने अपना आइडेंटिफाई किया। अच्छा, ये आइडेंटिफाई हमने कर लिया तो इससे हमें ये समझ में आया कि प्राइस हमारा एक सपोर्ट पर है। अब जैसे ही यहाँ पर डिक्रीजिंग लोज दिखाई पड़ा, मतलब कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन की जो दो कैंडल हैं वो बन गई रेड। अब हमें करना है बाई। समझ रहे हैं ना, प्राइस ऑलरेडी अपने सपोर्ट पर है। लास्ट और लास्ट और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसने बना दिए हैं दो रेड कैंडल डिक्रीजिंग लोज के साथ में। अब हमें बाइंग करना है। अब ये जो एरिया है, ये वाला जो पॉइंट है, आप यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो। ये ड्राइंग हमने सिर्फ इसलिए ड्रॉ की है क्योंकि थोड़ी कुछ कुछ चीज़ें वो समझ में आए। ड्राइंग से क्या होता है ना, अच्छी तरह से अच्छी तरह से क्लियर कर सकते हैं हम अपनी बातों को। तो यहाँ पर ये एक पॉइंट हमने निकाल लिया, एक सपोर्ट एरिया निकाल लिया, ये पहली चीज़ है। ये हम क्यों बता रहे हैं आपको, देखिए जब हमने डिक्रीजिंग ऑफ Falling Rose से ट्रेड करना आपको बताया था तो उसी के साथ साथ हमने ये भी बताया था कि यहाँ पर जो सुप्रीम है वो है आपका पॉइंट ऑफ एक्शन। पहले पॉइंट ऑफ एक्शन निकालना बड़ा ज़रूरी है, उसके बाद में फिर हम लोग डिक्रीजिंग हो या फिर Falling Rose पैटर्न या फिर इसके अलावा जो भी पैटर्न्स क्लास में डिस्कस किए जाते हैं उन सब का यूज़ उसके बाद में होता है। तो पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालने ज़रूरी हैं। अब कुछ लोग क्या कर रहे हैं कि पॉइंट ऑफ एक्शंस नहीं निकाल रहे, उन्हें किसी भी स्टॉक में अगर डिक्रीजिंग या फिर Falling Rose दिखाई पड़ा वो ट्रेड मार दे रहे हैं। जो भी आप ट्रेड करो जिसमें आप पॉइंट ऑफ एक्शंस नहीं निकाल रहे हो और डिक्रीजिंग या Falling Rose देखने के बाद में आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो, वो ट्रेड भी सही ही होते हैं, लेकिन वो और भी अच्छा ट्रेड बन सकता है आपका अगर आप कुछ इन बातों का ध्यान रखो और इन बातों का विशेषकर ध्यान रखना। अब हम लोग चलते हैं अपने चार्ट के ऊपर। ये है अपना भारत फोक का चार्ट। अब देखिए इसमें प्राइस एक्शंस किस तरह के बने हैं कि मूव अप साइड की तरफ हुआ और जैसे ही एक हाई लगा नेक्स्ट एक गैप डाउन और प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया, मतलब कि ये सिग्निफिकेंट एरिया है। प्राइस डिक्रीजिंग लोज के साथ में अप साइड की तरफ गया, इसका मतलब कि स्ट्रेंथ लो है और अगले दिन बन गई इसके अंदर रेड कैंडल और काफ़ी हैवी रेड कैंडल फॉर्म हुई। सेम चीज़ देखिए आज हुई, डिक्रीजिंग लोज बना, एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन पर है, प्राइस ने यहाँ से तुरंत एक मूव दिखा दिया अपसाइड। अब ये जो फुटप्रिंट्स मार्केट छोड़ती है, हम क्या करते हैं ना, हमने इसका हाई मार्क कर लिया इस रेड वाले कैंडल का, क्योंकि इस दिन मार्केट हमारी गिरी थी। अच्छा, अगले अब अब नेक्स्ट सेशन में क्या हुआ है कि हमारी इस वाली कैंडल के ब्रेकआउट्स हुए अपसाइड की तरफ, हाई वॉल्यूम के साथ प्राइस ने हमारी इस रेड वाली कैंडल को ऊपर की तरफ कर दिया क्लोज। जैसे ही क्लोज के यहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लेने स्टार्ट कर दिए। अब इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर जब तक मार्केट ने इसने एक रेजिस्टेंस लिया है और इसको ब्रेक करके अब देखिए कितना अच्छा सपोर्ट बन गया।
ये समझ में आया ना कि कैसे हमने अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस निकाले। आपको अपने लॉजिक्स जोड़ने होंगे और अपने लिए एक बेहतर थ्योरी तैयार करनी होगी कि कोई भी ट्रेड अगर आप करने जा रहे हो तो खुद से ये क्वेश्चन कर पाओ कि क्यों क्यों हम ये ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं। अब ये क्वेश्चन करने की जो बात है, आप क्वेश्चन करोगे ना तो रैंडम ट्रेड्स लेने से बचोगे। एग्रेशन में आकर के आप काम करोगे तो वहाँ पर कोई मनी मैनेजमेंट नहीं, कोई रिस्क मैनेजमेंट, किसी तरह की कोई कोई प्रोफेशनलिज्म नहीं है आपका। क्वेश्चन करने के बाद में धीरे से आपके अंदर ठहराव आता है। हड़बड़ी में, जल्दबाजी में जो मर्जी हुआ बस वैसे ही काम कर दिया। अच्छा यहाँ पर कितनी हमारी रिस्क कैपेसिटी कितनी, अरे एक साइड गई आपकी रिस्क कैपेसिटी, तुरंत कितना कैपिटल कितनी मेरी, दो लाख की कैपिटल है, चलो सारी कैपिटल आपने मार दी। ये नहीं करना है। एक क्वेश्चन, अगर हम कोई ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं ना तो क्यों कर रहे हैं, उसका रीज़न क्या है, क्या कोई यहाँ पर सिम्टम्स बन रहे हैं, क्या हमने इस ट्रेड के लिए हम पहले से तैयार हैं या नहीं है। इन कुछ क्वेश्चंस के आंसर अगर आप निकाल लोगे ना, मेरे ख्याल से मे भी हम गलत हो सकते हैं, लेकिन 50% स्टॉप लॉसेस आपके बच जाएंगे, यूं ही बच जाएंगे। रैंडम ट्रेड्स लेने से ही आपके एसएल्स बच जाएंगे। ये तो एक चीज़ हो गई। अब दूसरा यहाँ पर देखिए ना, ये डिक्रीजिंग लोस फॉर्म हुआ, हमें अगले दिन बाइंग करनी है। अब देख लेंगे हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर कि क्या हो रहा है। एक बन गया हमारा सपोर्ट एरिया, ये सपोर्ट लाइन बन गई हमारी बारह सौ सत्ताईस रुपये की। अब हमें ये मालूम है कि ट्रेड्स में इसी जगह पर करने। ओके, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में मार्केट ने क्या किया था, लो उसी लाइन पर लगा, हाई, एंड इस लो को प्राइस ने डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। अब लास्ट स्विंग ये लगे थे, ये वाले, और यहाँ से फिर मार्केट ने देखिए क्या किया ना, एक अप साइड का मूव दिखा दिया इस एक जगह पर, और प्राइस ने ऊपर की तरफ ही अपनी क्लोजिंग कर दी। एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग थी क्योंकि इसने बारह सौ सत्ताईस रुपये पर हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन के ऊपर में इसने क्लोजिंग दिखाई। इतनी चीज़ क्लियर। अब आज में आते हैं, अगर मार्केट को नीचे की तरफ गिरना है, अगर इसे नीचे की तरफ गिरना है तो फिर ये गिर जाए। हमें क्योंकि करना है बाय, तो हम इसके अंदर एक रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट होने का वेट कर रहे हैं। अगर मार्केट को डाउन साइड की तरफ मूव दिखाना है तो कल के लो के नीचे इसे मूव करने होंगे। या हो सकता है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि प्राइस आपका प्रीवियस डे के लो के नीचे ओपनिंग दिखा के और वापस से ऊपर की तरफ चला जाए, तब भी ग्रीन कैंडल फॉर्म होती है। तो अगर बिल्कुल गैप डाउन ही करने के बाद में ये अप साइड की तरफ अपने रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है तो जैसे मेरे पॉइंट ऑफ एक्शन पर आएगा हम यहाँ पर अपना ट्रेड लगा देंगे, जो हमारे स्विंग्स होंगे या स्टॉप लॉसेस फाइंड करने के बाद में। कल के सेशन में क्या हुआ कि एक नॉर्मल ओपनिंग थी, प्राइस ने प्रीवियस डे के लो के नीचे तो मोमेंटम करने की कोशिश तो की, देखिए यहाँ से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आया, लेकिन फिर से बाउंस हो गया ऊपर की तरफ। हमें क्या चाहिए था, ये तो चाहिए था कि प्रीवियस डे का लो मेरा प्रोटेक्टेड रहे और आज का कोई भी एक रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाए। तो देखिए 9:15 की कैंडल के नीचे मार्केट गई यहाँ से और वापस से देखिए 9:15 की रेंज के अंदर आ गई। ये जो मूव्स हुए ना, ये वाले मूव, इन्होंने हमें हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशंस, जैसे ही इस जगह पर रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट हुए, यहाँ पर आप देख रहे हो ना एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहा है विद वॉल्यूम। आप और लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाओ, थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर दस बजे वाली कैंडल। अब देखिए प्राइस हमारा दस बजे की कैंडल की रेंज के अंदर है और यहाँ पर वॉल्यूम्स आर इंक्रीजिंग, एक दो यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज़ हो रहे हैं, फिर यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज़ हुए, तो प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर वॉल्यूम्स लगातार बढ़ रही हैं। ब्रेकआउट हो आप ट्रेड करो। बारह सौ चौबीस रुपये साठ पैसे पर हमने अपनी एंट्री लगाई थी, तो धीरे धीरे ऑर्डर सब एग्जीक्यूट हुए, तो जो एवरेज हुआ वो थोड़ा सा ऊपर में जाकर के हमको अपनी क्वान्टिटीज मिली थी। तो जितने पर हमने ऑर्डर लगाया था थोड़ा सा ऊपर में हमको प्राइस मिला। यहाँ पर हमने अपनी एंट्री ली, स्विंग्स के स्टॉप लॉसेस लगा दिए। टारगेट्स इसके अंदर हमने जो अपने बुक किए थे बारह सौ पचास रुपये पर सारे टारगेट। ये वाला जो आप देख रहे हो ना, ये वाली कैंडल थी शायद, हाँ, इसके पास में सारी क्वान्टिटी हमने इस जगह पर निकाल दी थी, बारह सौ पचास रुपये के आसपास में सारी क्वान्टिटी निकाल दी थी। अब क्वान्टिटीज निकाल देने के बाद में देखिए फिर इसने कितना बड़ा मूव दिखाया, ये इतना ऊपर तक गया, यहाँ तक एक परसेंट और मूव हुआ <laughs> वो तो निकल जाने के बाद में इतना बड़ा मूव हुआ। कोई बात नहीं, प्रीवियस डे का जो हाई है ना आपका ये वाला, ये एक्चुअल रेजिस्टेंस पॉइंट है। अब देखिए मार्केट ने इसके ऊपर अपनी ओपनिंग दिखाई है, एक रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट भारत फॉग में आज देखने ग्रीन कैंडल ही बनेगी। अगर इसने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिखा दिया, प्राइस हमारा सस्टेन हो गया, एक ग्रीन कैंडल बन सकती है भारत फॉग के अंदर। चलिए, आई होप कि सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। आप कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो, इवन कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आप छोटे से छोटा भी ट्रेड अगर एग्जीक्यूट कर रहे हो ना, तो एक प्रॉपर एनालिसिस उसके ऊपर लेकर के आओ। प्रोफेशनलिज्म और कुछ नहीं है, छोटी छोटी चीज़ों को, छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखते हुए हम कोई भी स्टेप जो अपना उठाते हैं वो हमें एक प्रोफेशनलिज्म की तरफ लेकर के जाता है। रैंडमली मन में आया कोई भी काम आप कर दोगे ना, वो आप उस काम को आप प्रोफेशनल नहीं कह सकते। हर चीज़ के पीछे आपको लॉजिक होना चाहिए। आप क्यों अपनी माउस पर क्लिक करो, आप एक कैंडल को अगर मार्क कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो ना, ये क्वेश्चन पूछो। हर बार हम ये चीज़ बोलते हैं कि जिधर बंदर दौड़ हो रही है आप उधर ही भागते रहोगे, ऑप्शन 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 करते रहोगे तो सिवाय बर्बादी के कुछ नहीं होता है। हमने कितनी ही बार कहा है, कितनी बार कोशिश की समझाने की, you have to master equity market first, सबसे पहले। उसके बाद में फिर आप डेरिवेटिव्स करो, फिर आप एमसीएक्स करो, फिर आप फॉरेक्स करो, फिर आप क्रिप्टो करो, कुछ भी करो। आप एक एक लॉट के साथ भी बहुत बार होता है कि ज़्यादा नहीं, हम सिर्फ एक लॉट के साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं। अरे एक लॉट के साथ प्रैक्टिस करने का मतलब जान रहे हो, हम बहुत कम बताएं आपको। एक लॉट के साथ अगर लॉसेस होने के चांसेस हैं, हज़ार रुपये से कम किसी भी ट्रेड में आप लॉस नहीं कर सकते ऑप्शन के अंदर। बहुत पैसे वाले हो, बहुत ज़्यादा पैसा है तो तो करो, लेकिन जितना हमें मालूम है कि एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली से ज़्यादा ट्रेडर अपना बिलोंग करता है। हज़ार रुपये का लॉस मतलब उसके लिए बहुत होता है। आप एक ट्रेड में हज़ार रुपये का लॉस करोगे तो आपने महीने के मान लीजिए दस या पंद्रह ट्रेड में लॉस किया ना, तो पंद्रह बीस हज़ार रुपये महीने का लॉस होता है। वो प्रॉफिट भी बेशक होते हैं, लेकिन क्योंकि प्रॉफिट्स लेने की या लेने का तरीका वो सही से नहीं मालूम है, या अभी तक वो पेशेंस ही डेवलप नहीं हुआ है जो एक्चुअली ट्रेड करने के बाद में पेशेंस के साथ बैठना चाहिए, वो एनालिसिस हमें नहीं आ रही है, वो वॉल्यूम्स ऑफ प्राइस रीडिंग नहीं आ रही है, तो आप कहाँ, आप ज़्यादातर आप लॉस ही करोगे। उस चीज़ को रोकने के लिए हज़ार रुपये में हम यहाँ आपको पूरे महीने ट्रेड करा देंगे, हज़ार पंद्रह सौ रुपये में पूरे महीने, और पंद्रह सौ रुपये भी आपके ख़त्म नहीं होंगे। और ये दावा है कि जितना आप ऑप्शन से नहीं सीखोगे उतना फिर आप इक्विटी से अपने प्राइस एक्शंस को मास्टर करोगे, उसको सीखोगे, उसकी तरफ बढ़ सकते हो। चलिए आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। भारत फोक को आप देखिएगा। थैंक्स एंड अब हमारा ट्रेड का टाइम हो रहा है, सो कल किसी रीज़न की वजह से हमें समय नहीं मिल पाया था जो आप लोगों को ये वीडियो जो आज हम रिकॉर्ड कर रहे हैं ये हम रिकॉर्ड हमें कल ही करना चाहिए था, लेकिन नहीं हो पाया था। सो जल्दी जल्दी से हमने कोशिश की कि आज की मार्केट जब तक ट्रेडेबल हो उससे पहले हम अपना कल का काम ख़त्म कर लें। सो ये वीडियो आप लोगों को आज मिल जाएगा। और बाकी आज हमें देखना है एसीसी को और भारत फॉग को, टीसीएस भी हम देख रहे हैं इसको करने के लिए, अभी थोड़ा सा सपोर्ट पर है। यहाँ पर फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हमारी 9:45 की कैंडल के बाद में, 9:45 की जो कैंडल बनेगी उसके बाद में हम कुछ डिसीजन लेंगे। Thanks and will meet again.